नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरा YouTube channel knowledge by Rubviy Jain में। तो दोस्तों, बहुत ही बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। आप सभी लोग जानते हैं कि साल की शुरुआत में बाइडन ने सत्ता संभालते ही QUAD देशों के राष्ट्र अध्यक्ष की पहली मीटिंग करवाई थी और इससे उम्मीद बनी है कि QUAD जितना भी शक्तिशाली था इसमें चीन को बांधे रखा था और चीन छटपटा रहा था कि QUAD के चंगुल से भाई कैसे निकलें। वो QUAD और भी मजबूत हो गया है। ऐसा लग रहा है कि QUAD में फूट पड़ती जा रही है। एक्चुअली आपको पता है लास्ट दस दिनों में भारत में कोरोना के किस तरीके से हालत ख़राब है, इस ये सब तो आपसे छुपी नहीं है। और ऐसे में ऐसी स्थिति में बनता है कि ये QUAD देश की हेल्प करे। ऑस्ट्रेलिया, जापान, अमेरिका ये भारत की मदद के लिए आना चाहिए था, लेकिन मदद के लिए कौन आया? रूस आया। यहाँ तक कि पाकिस्तान और चीन ने भी मदद की पहल कर दी। उसके बाद कहीं जाके अमेरिका का नींद खुला। चलो खैर, देर से ही सही आए तो सही, लेकिन जो बाकी जो देश है, जापान, भारत का इतना सहयोगी माना जाता था, लेकिन जापान की तरफ से ये भारत के लिए कोई बड़ी मदद अभी तक अनाउंस नहीं हुई है। और ऑस्ट्रेलिया तो क्या मदद करेगी, उल्टा भारत से आने जाने वाली जो चीज़ें फ़िलहाल प्रतिबंध लगा दिया है। तो ये तो है QUAD देशों की रवैया। ऐसे में भारत को ये लगा कहीं ये QUAD के देश ये तो नहीं सोचते कि QUAD की ज़रूरत सिर्फ और सिर्फ भारत को ही है, इन्हें नहीं है। ऐसे ने ऐसे में भारत ने तय किया कि अब इन्हें एक करारा झटका देने का टाइम आ गया है ताकि इनकी आंखें खुल सके। ऐसे में भारत ने एक स्टेप लिया। भारत ने टू प्लस टू मीटिंग का अलाउ कर दिया रूस के साथ में, यानी रूस के विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री भारत के रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री के साथ बैठेंगे, लंबे चौड़े सौदे करेंगे। और इनका इतना इम्पोर्टेंट क्यों माना जा रहा है? जो टू प्लस टू डायलॉग होता है ना, ये हर देश के साथ नहीं होता है, जो सबसे करीबी सहयोगी होता है उन्हीं के बीच में ये देश ये टू प्लस टू होता है। और मैं तो ये भी बता दूं कि भारत अमेरिका के साथ ये डायलॉग करता है टू प्लस टू का, जो अभी तलक फ्रांस के साथ में भी नहीं किया है। ऐसे में रूस के साथ इस तरह की टू प्लस टू का डायलॉग अनाउंस करना ये सीधा सीधा के लिए बड़ा संदेश है और जापान के लिए भी कि आप ऐसा मत समझिएगा कि QUAD की ज़रूरत सिर्फ हमें ही है।
जो बाइडेन
QUAD की ज़रूरत उतनी ही आपको भी है जितनी की हमें है। और अगर आप QUAD को मजबूत नहीं बनाते हैं तो हमारे पास और भी सेकंड ऑप्शन है जिन्हें हम चुन सकते हैं। और अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया तो ठीक है, जो जापान का रवैया है ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंज है। क्यों? जब ये शिंजो आबे जापान की प्रधानमंत्री पद से हटे हैं अपनी बीमारी के कारण और ये नए प्रधान आए हैं सुगा, ये थोड़े डरे डरे रहते हैं चीन से। ऐसा लगता है कि डरते हैं चीन से। जब मैंने पॉलिटिकल बैकग्राउंड फॉलो किया, वहाँ भी देखा है कि मॉडरेट टाइप के ये हैं, हार्ड नेता नहीं है। जैसे शिंजो आबे ने चीन के सामने खड़े होकर ज़बरदस्त जवाब देते थे, वो ये बात इनमें नहीं। हालांकि भारत के ये स्टेप से आप ये नहीं समझिएगा कि QUAD टूट जाएगा, ये QUAD से बाहर आ जाएगा, ये पॉसिबल ही नहीं है दोस्तों, क्योंकि ये बातें चारों देश को पता है कि चीन एक बहुत बड़ा खतरा है और आगे बढ़ते जा रहा है इसका खतरा। ऐसे में इसे रोकने का एक ही रास्ता है, वो है QUAD. और इसे हम सब जानते हैं कि QUAD की क्या महत्व है। लास्ट ईयर QUAD ने चीन का क्या हाल कर दिया था। तो दोस्तों, भारत का ये स्टेप पर आपका क्या मानना है मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि मेरी नई वीडियो जैसे ही अपलोडेड होगी वो आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। तो thank you. स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद।